साब से पहले तो गए जरदारी साब की तरफ है चुके उन्हें ने का वा था बाले बेटा टाइम पर पहुंच जाना हाँ बहाँ गए तो खुस हो गई तभी है तो भाई सेंकडों बकरे बांदे हुए अच्छा मैंने का जिनाब जानवर का है कहते है वो नजर नहीं आ रहे डेन्वर हमें आ कि यहिणा डार sa है दो जानव्रे की तरफ बड़े है तो जानवरों में एक नारे कि अब आ जाई है जीए बुट्टто का कि हुर बखिर तो नारे काते हैं बस जो जो य ह割ा ना लगा उससे छोडदो बाकि सारे कुर्मान का था हा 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 हाँ बख आ बह पास पहुंचे नहां तो बेजमान चीज भी नारा लगा देती है खुरीद भाई बकरे तो इतने दे लग रहा धब जल सा हो रहा अच्छा अच्छा जर्दारी साब इतने बकरे कैसे हम जिबा करेंगे कहते हैं बिटा जर्दारी टेक्नीक इस्तमाल करो जर्दारी टेक्नीक जी कहण लगे छुरी काही सारा किसी और बकरे की तरफ करो और फेरो किसी और पर पे बाश्योवी टेक्नीक इस्तमाल की है वह भी खुस हो गए हमारा भी काम खतम हो गए तो तो तुम बडे माहर ने फन में? जिया, उसके बाद पाँचे डार साब की तरफ. अचा. बाँचे डार साब की तरफ गए? जिया, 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 जाहर है, वो भी एक बड़े आदमी है, उन्होंने भी फून किया हुआ था, बाले, मेरी तरफ जरूर आना है और पहले दिन नहीं आना है मगर उनकी तरफ जब पहुंचें तो लेने के देने पड़ गे वो क्यों? जब भूण किया डार सामने मैंने का कुर्मान नी कितनी है मैंने का बटा फिकर न कर पूरी मुलकी खजान ने जितनी कृर्मन नी है मैंने का फिर तो बहुत जयाद अब जानवर होगे जब वाह पाँचा मैंने का जनाब कहा है जानवर है नजर नी या रहा मोटे सीसों वाली यानिक थमा के ज़े लगे यह लगा के जरा देखो अपने पाउं की तरफ बकरा खड़ा रजब मोटे सीसों वाली एंग लगा के देखा तो खर्गोस जितना बकरा खड़ा था मैंने का यो बकरा कहते हैं मैं तुम्हें बताया था जितना मुल्की खजान ना उतनी कुर्बानी है बस बाएं आद से बकरा उठाया दाएं आद से सूरी फेरी जल्दी जल्दी हाथ हो महीं बना बनू के उनको पेस किया बकरा दो बाओ जी इतना चोटा था उसकी कुर्मानी ऐसे हुई जैसे बांद मंकर नहीं लगाते उसके बाद डार साब करने लगे बेट आप जल्दी से से के तीन हिस्से कर दो उक्षे मैंने का जरू इसके तीन हिस्से कर ऑक कंव कर्ना चाय moonlight Excellence बांठूंगा घ्रीबु में तूस्रा बेज़ूगा रिष्तेदारों में और तीसरा गर मे रखमान ऑई हुई करहें करेंगे तैंय। कहने लगे बिल्कुल उसी तरह जैसे मैं अपने मुलकी खजामने में से बज़ट निकाल लेता हूँ इसका मतलब यह हुआ कि कुर्बानी में भी उन्होंने डार टेक्निक इस्तमाल की जिया जिया कोसत बनाते हुए बड़ा बखत बड़ा मैं निकाल जी बोटी छोटी रखनी है या बड़ी कहने लगे बाई जितनी भी रखनी है आई एमफ की सरायत के मुताबक रखनी है अज़ा फिर तो पैसे अच्छे खासे मिले हुँगे डार साप की तरफ से खाक अच्छे मिले पैसे क्यों क्या हुआ रद दास हजार पर बकरा कर रहे थे साथ हजार पया दे दिया हम चुपकर गए वह यो बड़े आदमी है क्या वो लेंड के आगे जब साथ हजार लेके दो हजार वापस करो कसाई टाकस भी काटना है जब पांच है यार यार को बाहर निकालो योब दो तुम फाइलर हो या नान-पाइलर मैंने कब हो गया उता है लेके बापस हाझार पे है ले लिए बापस अधिन का हद दो गई बाही इने चार हजार को इगनी मत समझा मिनी क और ले लिया, शूरी टो का रजिस्ट्रेशन फीस दे के जब मैंने तीन हजार जे में डाल के जेट की तरफ कदम बढ़ाया, तो पिछे से कहने लगे बाले, दो तीन दिन में बास साला, डाही तीन लाग तो कमाई लेते हो गए, मैंने का जी मालक का सुपर है बानी जाता, कह दो लाग के उपर जिसकी इंकम है, डाही हजार उसका भी काटना पड़ेगा, डाही हजार और ले लिया, जो पांच सो बच गया था मरा मुक्का, मैं नेफे में अडा के बाई निकल नहीं लगा हूं तो कहने लगे बखरा लेवी दी है, मैंने का वो क्या होती है जिनाब, यह को बखरा इस्तिहार तो नहीं, जो लेवी लगा के करना पड़ता है, कहने लगे इंकम टेक्स अडबांस जमा करबाया, मैंने का हजूर गरीब आद मी है, क्यों इस तरह कर रहे है, कहने लगे अभी तो capital gain tax भी रहता है, मैंने हा ना किये बगार पांच सुर प्या नेफ मैंने का जिनाब छुरी फेर दे गरीब आदमी के लिए, एक तो दिया साथ अजार ओकपर से उसका भी कीमा कर दिया, गरीब के पैसों के कोफते बणा के खाते हैं ये बड़े लोग, बिलकर टीक कह रहे हो, हमारे मुल्क में गरीब के साथ कुछ ऐसा ही हो रहा है,